नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि आर्यन खान की तो गिरफ्तारी हुई ही पड़ी है। ऐसे में मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि शाहरुख खान का रो रो कर हो चुका है बुरा हाल, खाना पीना तक छोड़ दिया है शाहरुख खान ने। जी हां, आप सभी इस वीडियो को बहुत ध्यान से और अंत तक देखिएगा, क्योंकि आपको बता दें जब से आर्यन खान की गिरफ्तारी हुई है तब से जहां शाहरुख खान को और उनकी कंपनी को एक से बढ़कर एक झटके लग रहे हैं, उनको दोस्तों अब काम नहीं मिल रहा है। इसके अलावा उनसे एडवर्टाइजिंग हाथ से छीनती जा रही है। इसके अलावा इनके कई करोड़ का नुकसान अब तक हो चुका है। ऐसे में आपको बता दूं कि अब शाहरुख खान की भी हालत धीरे धीरे करके गंभीर होने लग गई है। खबर तो ये भी है कि अब NCB की टीम शाहरुख खान को भी बुलाकर और पूछताछ कर सकती है किसी भी वक्त। तो आप सभी हमारे इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से और अंत तक देखिएगा। दोस्तों, शाहरुख खान का बेटा आर्यन खान 2 अक्टूबर को NCB के चंगुल में फंसा, जब ये एक पार्टी करता हुआ पाया गया। इस पार्टी में बहुत सारे ऐसे लोग थे जो कि ड्रग्स लिया करते थे और इसके बाद शाहरुख खान की भी परेशानी बढ़ने लग गई, क्योंकि शाहरुख खान को जहां एक बात समझ में आ चुकी थी अपने बेटे को छुड़ाने के लिए जी जान लगा देना है, तो वहीं दूसरी तरफ शाहरुख खान की भी हालत इस वजह से खराब होने लग गई कि कहीं शाहरुख खान को भी NCB की टीम बुलाकर और फिर पूछताछ करने ना लग जाए। अब ऐसे में जब शाहरुख खान ने अपने बेटे को छुड़ाने के लिए पूरा जोर लगा दिया, लेकिन फिर भी इनकी जीत नहीं हुई। जहां पूरा बॉलीवुड एक हो गया, लेकिन फिर भी एसआरके के बेटे को नहीं छोड़ा NCB ने। इसके बाद शाहरुख खान को ये समझ में आ गया कि हाथ पांव मारना यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बेकार है, क्योंकि जीत हर बार NCB की ही होने वाली है। इसके बाद शाहरुख खान ने एक बार फिर से नया पैतरा आजमाया और अपने बेटे की याचिका दायर की। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि दो बार इनके बेटे की जमानत याचिका खारिज हो चुकी है और बुधवार तक तो इनको जेल में रहना ही पड़ेगा। अब इस तरह से शाहरुख खान ये समझ गए कि उनका बेटा इतना आसानी से छूटने वाला नहीं है, जिसके बाद तो शाहरुख खान की हालत और भी ज़्यादा ख़राब होने लग गई है और कहा यह जा रहा है कि शाहरुख खान की तबीयत ख़राब होने लग गई है और उनको हॉस्पिटल में भी भर्ती कराया जा सकता है, क्योंकि शाहरुख खान ने अपने बेटे की याद में अब खाना पीना तक छोड़ दिया है और ऐसा लग रहा है कि वो अधमरे से हो गए। मैं आपको बता दूं कि शाहरुख खान से भी NCB की टीम पूछताछ कर सकती है, लेकिन उसके लिए NCB की टीम को पहले आर्यन खान से अच्छे से पूछताछ करनी होगी। और अगर आर्यन खान किसी भी तरह से शाहरुख खान का ड्रग्स पार्टी में, ड्रग्स केस में नाम लेता है, तो इसके बाद आप सभी भली भांति समझ सकते हैं कि शाहरुख खान का नाम भी ड्रग्स केस में फंसेगा और इसके बाद शाहरुख खान को NCB की टीम किसी भी वक्त बुला करके पूछताछ कर सकती है। मैं आपको बता दूं, गौरी खान भी शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान से मिलने के लिए जेल पहुंची थी और जब वो जेल पहुंची थी तो आर्यन खान का रो रो कर बुरा हाल हो गया था और आर्यन खान सिर्फ और सिर्फ फूट फूट कर रो रहा था और उसने कुछ भी नहीं बोला अपनी माँ से। तो इस तरह से जहां एक तरफ जेल के अंदर बेटा तड़प रहा है, तो वहीं जेल के बाहर बाप तड़प रहा है और माँ जो है वो बेटे को और बाप को दोनों को ही लेकर खूब तड़प रही है। तो इस तरह से शाहरुख खान की हालत ख़राब हो चुकी है, फिर वो चाहे वित्तीय हालत हो या फिर फिजिकली, हर तरह से शाहरुख खान पूरी तरह से टूट चुके हैं और शाहरुख खान के फैंस भी ये बात जानते हैं, इसी वजह से उनके फैंस उनके साथ इस टाइम पर खड़े हैं। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।